Hello friend, welcome to my channel Choti Si rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ जल्दी बनने वाला ब्रेकफास्ट, वो भी 10 मिनट में आपका बन के रेडी हो जाएगा। मसाला Uthappa में है ये और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, तो आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो यहाँ पे मैंने इसके लिए लिया है रेडी टू मिक्स वाला जो आटा आता है, ये इजीली मार्केट में मिल जाता है। मैंने यहाँ पे MTR का लिया है Uthappa mix. इसका बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बनता है। ये हमेशा से मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ। दो तीन ब्रांड और मैंने यूज़ किया था, लेकिन उससे ज़्यादा टेस्टी मुझे ये लगता है। यहाँ पे मैं ब्रांड का कोई भी एडवर्टाइजिंग नहीं कर रही हूँ, मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। इसका मैंने एक कप आटा लिया है और उसी के हिसाब से आपको आधा कप दही लेनी रहेगी। दही आपको खट्टी लेनी रहेगी। मेजरिंग कप से या किसी कटोरी की मदद से भी आप इसको माप सकते हैं। तो यहाँ पे इसमें एक कप पानी पड़ेगा। अगर दही कम खट्टी है तो दही की क्वांटिटी बढ़ा दें और पानी की क्वांटिटी थोड़ा कम कर दें। इस हिसाब से आपको इसका बैटर बनानी रहेगी। इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें कोई भी लम्स नहीं रहनी चाहिए। इसका गाढ़ा ठीक एक बैटर रेडी करना है और इसको हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। तब तक हम एक मसाला बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो आलू लिए हैं उबले हुए। इसमें हम कुछ मसाले डालते हैं। तो यहाँ पे मिर्ची मैंने डाला है बहुत ही थोड़ा सा, साथ में थोड़ा सा काली मिर्च डाला है, साथ में जीरा पाउडर मैंने डाला है और नमक टेस्ट के अनुसार इसके हिसाब से डाल दीजिए। आप चाहिए तो इसमें प्याज और बाकी तड़का लगा के जिस तरह से आप आलू का मसाला रेडी करते हैं किसी फीलिंग के लिए, उस हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा कम तीखा बना रही हूँ क्योंकि मेरा बेटा कम खाता है इसके लिए। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा Chat masala डाला है। इसके मसालों को आप जितना ज़्यादा चटपटा बनाइएगा उतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसालेदार नहीं इसको बना रही हूँ क्योंकि मेरे बेटे को सब्जियाँ नहीं पसंद है, उसको आलू वाला पसंद है, तो उसके लिए ये जाता है। इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना देंगे। अब यहाँ पे हमारा आलू के बॉल्स रेडी है, प्याज है, Capsicum है, Tomato है, हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च कट करके भी मैंने ले लिया है। बैटर भी हमारा पाँच मिनट रेस्ट करके हो गया है। चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है जिसमें बहुत ही थोड़ा सा मैंने तेल डाला है। आप तेल बहुत ही कम यूज़ करें, चाहिए तो ब्रश से यूज़ करें। इसके बाद हम इसमें दो कलछी बैटर को डाल देंगे। देख रहे हैं कितना ठीक है। इस तरह का आपको थिक बैटर चाहिए रहेगा। इसको हल्के हाथों से फैला लें, जैसा कि आप देख रहे हैं। फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखें इस टाइम पे। और अच्छे से फैलाने के बाद मैंने जो आलू लिया है उसको हम इस तरह से नहीं फैला सकते क्योंकि अभी ऊपर की जो लेयर होती है वो अच्छे से पकी हुई नहीं होती है। तो हम इसे किसी ग्रेटर के सहायता से इस तरह से आप जब ग्रेट करके डालिएगा तो सभी जगह पे बहुत अच्छे से आलू फैल जाता है। इसके बाद हम इसके ऊपर सब्जियां डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से प्याज, Capsicum, Tomato, हरा धनिया, थोड़ी सी मिर्ची डाली है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप सिर्फ आलू का बनाइए, पनीर का बनाइए। अभी ये हम लोग के लिए है तो फिर इसमें सब्जियां मैंने काफ़ी सारी डाल दी है। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, इसमें तेल बहुत कम जाता है। इसको ढक के हम एक मिनट पका लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। इसके बाद हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद भी हमें इसे एक मिनट के लिए और पकाना रहेगी। ऊपर की लेयर आप देख रहे हैं ठीक हो गई है और इसे हम अच्छे से पलट के बना लेते हैं। अगर आप मसालेदार जैसे फिलिंग वाला चोखा बनाते हैं तो आप इसके इस साइड पे चोखा को फैलाइएगा आलू के मसाले को, जिससे कि आराम से वो फैल जाएगी। अगर प्याज मिर्ची वाला मसाला बनाते हैं तब, नहीं तो फिर आप इसी तरह से इसको बना सकते हैं। इसी तरह से मैं एक और बना के ले लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था, अगर आप इस तरह से नहीं बनाना चाहते, एक लेयर मसाले की आलू का जो हमारा मसाला है उसका बनाना चाहते हैं तो इसको पलट लें। पलटने के बाद इसके ऊपर फैलाएं और उसके ऊपर सब्जियां डालें तो भी वो बहुत अच्छी लगती है। दोनों तरह से आप बना सकते हैं। और इसी तरीके से बहुत ही जल्दी हेल्दी ब्रेकफास्ट बन के रेडी हो जाता है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। इस उत्तपम को आप गर्मा गर्म खाएं और किसी भी नारियल की चटनी, टमाटर की चटनी, सांभर इसके साथ एंजॉय कीजिए। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ में।